तो आज हम बनाने वाले हैं दोसा के संग मिलने वाली आलू की सब्चे यह बनाने में बहुत आसान है बहुत स्वादिश्ट है और बनाना तो बहुत ही आसान है तो चलो सामगरी देख लेते हैं आलू बाच आलू लिये मैंने इसे उबाल लिया अच्छी तरह प्यास आधा कटोरी प्यास जीरा कड़ी पत्ता हीं हल्दी जिंजा गालिक पेस्ट और चिली पेस्ट धनिया पत्ती अच्छी से बारिक काट लिये नमक और तेल इसमें तेल भी डाल दिया अभी हमारा तेल अच्छी तरह गरम हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे एक चमच राई एक चमच जीरा इसे अच्छी तरह फूट में दीजी अच्छी तरह कि अगर चमच उरत की डाल अच्छी तरह अब हम इसमें डालेंगे यास अधा अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता इसके बाद जिंजर गालिक चिली पेस्ट अब ये रेडी हो गया प्यास और वाकी मसाला अब हम इसमें डालेंगे यह जामाः की मसाले यह पिंज ओफ दो हिंग अदाघा चमठ हल्दी इसे अच्छी तरह मिला लीजिए अब हम इसमें डालेंगे नमग sketch of तरफ अच्छी तरफ मिला लेजिए हमें सब्जी को अच्छी तरफ मिला लिया है आप हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ती और इसे अब हम एक मिनिट के लिए पका लेंगे और पिर इसे सर्विंग बाद में निकालेंगे यह रही हमारी मसाना दोसा खेशल अलुकी सब्ची यह बहुत ही स्वादिश्ट है पर इसका बहुत सुंदर लग रहा है आप इसे जरूर ट्राई किछे और पताए कैसे बनी है अलुकी सब्ची थांक यू सो बस भाइ दो बोगा टुए और इस दो कि झाए ग्राइड, ट्रोज़ तौल जाही है, नोगा चाले से खाले से खाले टाइड, यह जो आए था जाए ग्राइड, तो अजो कि शोड़ दो में खिवड़ा चाले से घुिए।